नमस्कार दोस्तो अभी अभी बॉलिवूड इंडस्ती से एक हिरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है बतादे की फिल्म रन में अपने कववा बिर्यानी वाले सीन से लोकप्री हुए अभिनेता विजयराज को पुलिस ने माहरास्ट के गोंदिया जिले से गिरफतार किया है कथित तोर पर विजयराज पर फिल्म सेट पर एक महिला कलाकार के साथ छेड़ छाड़ का आरोप है एक्टर पर IPC की धारा तीन सो चोपन के तहट केस दर्जी किया गया है बता दे कि विजयराज अपनी टीम के साथ बाला घाट में थे जहां वो अपनी अगली फिल्म शेरनी की शूटिंग करने पहुचे थे खबर के मताबिक सोमवार देरात महिला की शिकायत पर राम नगर पुलिस स्टेशन में मामला दर्जगर पुलिस ने मंगलवार सुबह अभिनेता को गिरफतार कर लिया है विजयराज को उनकी कॉमेडी फिल्मों के लिए जाना जाता है उन्होंने अभिनाई की शुरुआत साल 1999 में फिल्म भोपाल एक्सपेस से की थी इसके बाद उन्हें कई फिल्मों में अभिनाई किया लेकिन विजयराज को बॉलिवुड में असली पहचान साल 2004 में आई फिल्म रन से मिली थी फिल्म रन में उनका कववा बिर्यानी वाला सीन खुब लोगप्रिय हुआ था आपको बता दे कि इससे पहले भी विजयराज को साल 2005 में गिरफ्तार किया जा चुका है तब उन्हें उस समय दुबई में ड्रग रखने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था हाला कि बाद में उन्हें जमानत पर छोड़ दिया गया था तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि फिल्मी दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरे हम आपके लिए लाते रहे